दोस्तों, एक बार फिर से हमारे चैनल पर आप सबका स्वागत है। साल 2020 का अंतिम सूर्य ग्रहण 14 दिसंबर की रात को लगने जा रहा है। हालांकि रात होने की वजह से ये सूर्य ग्रहण भारत में नहीं दिखेगा, मगर सूर्य ग्रहण का प्रभाव अवश्य पड़ेगा। भारत सहित तमाम देशों में सूर्य ग्रहण का असर दिखेगा। किसी देश में इसका शुभ प्रभाव दिखेगा तो कुछ देशों में इसका अशुभ प्रभाव भी देखने को मिलेगा। खैर, भारत के लिए ये ग्रहण अति महत्वपूर्ण माना जा रहा है। भारतीय ज्योतिष विद्वानों की माने तो भारत में खासकर दिल्ली एनसीआर इलाके में सूर्य ग्रहण का प्रभाव पड़ने जा रहा है। ऐसे में इस इलाके में रह रहे लोगों को सतर्क रहने की आवश्यकता है। ज्योतिष के विद्वान बताते हैं कि मेदिनी ज्योतिष के ग्रंथ भविष्यफल भास्कर के अनुसार 14 दिसंबर को पड़ने वाले सूर्य ग्रहण की प्रभाव राशि वृश्चिक होगी। लिहाजा वृश्चिक राशि में पाप ग्रहों का गोचर गोचर शुभ फलदायी नहीं होता है। ऐसे में दिल्ली एनसीआर के लोगों को सूर्य ग्रहण के दौरान विशेष सावधानी बरतने की आवश्यकता है। 14 दिसंबर को पड़ने वाला सूर्य ग्रहण काफ़ी खास है। वर्षों बाद ऐसा संयोग बन रहा है जब सूर्य ग्रहण के समय पांच ग्रह एक साथ होंगे। बता दें कि सूर्य ग्रहण वृश्चिक राशि में होने जा रहा है। यहाँ सूर्य ग्रहण के साथ चंद्रमा, बुध, शुक्र, सूर्य और केतु भी मौजूद होंगे। ऐसे में वृश्चिक राशि में पांच ग्रहों की मौजूदगी में 14 दिसंबर को सूर्य ग्रहण लगने जा रहा है। वृश्चिक राशि का सूर्य ग्रहण कभी शुभ फल नहीं देता, यानी इस दौरान भारत समेत दुनिया भर में भारी उथल पुथल देखने को मिल सकती है। राजधानी दिल्ली में 14 दिसंबर के बाद बड़े घटनाक्रम देखने को मिल सकते हैं। अगर सरकार और किसानों के बीच बात नहीं बनती है तो किसान आंदोलन में बड़ा उफान देखने को मिल सकता है। यह भी एक संयोग ही है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की जन्म राशि और लग्न भी वृश्चिक है, जो कि सूर्य ग्रहण के समय पांच ग्रहों के योग से प्रभावित होगा, जो पीएम मोदी के लिए शुभ संकेत नहीं है। धन्यवाद।